कुवेट में हेवी ड्राइवर का डिमांड आया हुआ है तो आप कहेंगे कि सर कुवेट का डिमांड है तो आप कुवेट का लाइसेंस मांगेंगे तो यह वीडियो हमारे काम करनी है लेकिन अगर मैं यह कहूं कि मेरे इंडियन भाई जिनके पास इंडिया का हेवी लाइसें से वो मेरे भाई भी कुवेट जा सकते हैं समझ रहा है यानि कि ये वीडियो आपके लिए खास होने वाला जिया दोस्तो नमस्कार कैसे हैं आप सब स्वागत हैं फिर से आपके एक नहीं वीडियो में दोस्तो कुवेट के लिए बहुत ही शान्दा जानदा demand आया हुआ है इसके अंदर 4 trade हैं कौन कौन सा trade है वो सारे trade की जानकारी दूँगा लेकिन सबसे important इसके अंदर ये है कि kuwait के लिए heavy driver का demand आया हुआ है और उसके अंदर अगर आपके पास kuwait का license है तो बहुत अच्छी बात है अगर आपके पास kuwait का license नहीं है तो आप Indian license, Indian heavy, valid license पे भी kuwait जाके अच्छी पैसे कमा सकते हैं क्या है पूरा detail मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ दोस्तो कुवेट के लिए heavy driver है 30 quantity में अगर condition की बात की जाए तो इसके अंदर दो condition है सबसे पहला कि आपका जो age है वो 35 साल से कम होना चाहिए और education की अगर हम बात करें तो कम से कम high school pass यानि कि English बोलना लिखना थोड़ा पहुत आपको आना चाहिए और Arabic आता है तो ये आप driver का demand ये basically है FMCG यानि कि food delivery बड़े बड़े container packets दिलीव करना या जो courier वगरा होता है flip cart Amazon या कोई parcel को delivery करना इस type का काम है इसके अंदर जो मेरे भाई kuwait में काम कर चुके हैं तो कम से कम 2 साल kuwait से आए हुए उनका होना चाहिए जैसे कि अगर आप 2020 में गए हैं तो आप ये interview दे सकते हैं लेकिन अगर आप 2021 में गए हैं तो भी आप ये interview दे सकते हैं लेकिन 2022 में गए हैं तब आप ये interview नहीं दे पाएंगे क्योंकि कम से कम 2 साल आपका पूरा होना चाहिए kuwait से आए हुए तब ये interview दे पाएंगे दूस्तों दूसरा जो हमारा trade है वो है furniture installer furniture installer हमें च की बात करूँ उम्र की बात करूँ तो जादा से जादा 30 साल यानि कि 22 साल से लेके 30 साल के बीच का age होना चाहिए और high school pass की ओल वही मेरे भाई से interview को दे सकते हैं जो high school pass है basic English बोलना लिखना जरूर आना चाहिए और furniture से सम्मंधित kitchen installation से सम्मंधित आपको काम की जानकारी हो होना चाहिए इसके बाद है kitchen installer और जो हमारा चौथा ट्रेड है वो है assistant furniture installer तो यह चार ट्रेड है अब हम सेलरी की बात करें तो जो मेरे भाई heavy driver है उनको 225 kd salary मिलेगा प्लस food wagon के तरफ से है और जो भी कुवेट का labor law के हिसाब से जो भी facility मिलेगी वो आपको अलग से मिलेग जो kitchen helper है उनको भी 200 kd salary मिलेगा जो assistant furniture installer है उनको 165 kd salary मिलेगा तो जो मेरे भाई interested है फटा फट दिली dynamic office में आए और चैनल को सब्सक्राइब जिरूब करें इता demand और पूरा detail salary के साथ जो मेरे भाई interested है और कुवेट जाना चाहते है तो 18 जुलाई को दिली dynamic office में आए अपने passport और document के साथ इस interview को देने के लिए दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो और जो मेरे भाई के पास Indian license है चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो ऐसी informational वीडियो हमेज आपके पास आता रहेगा तो आप सब दोस्तों का धन्यवाद